हेलो दोस्तों, मैं हूँ शिवानी और स्वागत है आपका Shivani Ki Rasoi में। तो आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ सूजी से बनने वाले बहुत ही खास्ता और टेस्टी बिस्किट की रेसिपी। इसको बनाना काफ़ी आसान है और खाने में भी बेहद टेस्टी लगता है। जैसा मार्केट में वो मोटा वाला बिस्किट मिलता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से आपको खाने में लगेगा, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आएगा और बनाना भी आसान है। और अगर आप लोग इस तरीके से घर पर बनाएंगे तो मार्केट वाला बिस्किट खाना भूल जाएंगे, ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप लोग भी इस सूजी के बिस्किट की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करके Bell icon को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस बिस्किट को बनाने के लिए एक बड़ा सा बाउल लेंगे, उसमें हम डालेंगे एक कटोरी सूजी। तो आप कोई भी कटोरी या फिर कप सेट कर ले, उसी से आपको सभी चीज़ें डालने हैं। तो अब हम यहाँ पे आधा कटोरी आटा भी ले रहे हैं। तो एक कटोरी सूजी लेना है, उसी कटोरी से आधा कटोरी गेहूँ का आटा लेना है और उसी कटोरी से हम आधा कटोरी चीनी लिए थे, उसको हम पीस लिए हैं, तो वो हम इसमें डाल देंगे। चीनी आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ज़्यादा मत कीजिएगा, थोड़ा सा कम कर सकते हैं बट ज़्यादा मत कीजिएगा। और यहाँ पे हम चार से पाँच इलायची लिए थे, उसको हम आधा चम्मच चीनी में डाल के पीस दिए थे, क्योंकि वैसे इलायची जो है वो पीस नहीं रही थी, इसलिए हम उसको आधा चम्मच चीनी में डाल के पीस दिए थे, वो हम इसमें डाल दिए हैं टेस्ट के लिए। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे Refined oil. तो यहाँ पे हम उसी कटोरी से आधा कटोरी से कम Refined oil लिए, उसे भी हम कम ही डाले हैं, क्योंकि ज़्यादा अगर आप डाल देंगे तो ये जो बिस्किट है वो बन नहीं पाएगा, इसलिए आधा कटोरी से कम लेना है। अगर आपको ज़रूरत लगे तभी ज़्यादा ले, नहीं तो नहीं ले। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके देखेंगे जो अच्छे से बाइंड हो रहा है कि नहीं। अगर बाइंड अच्छे से हो जाए, यानी कि तेल अब नहीं डालना है, तो हम दो तीन चम्मच उसमें से भी तेल छोड़ ही दिए थे। तो अब क्या करेंगे, हाथों की मदद से अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे, ये देखिए इस तरीके से। और इसमें मुझे नहीं लगता कि तेल डालने की और ज़रूरत है, तो अब इसमें हम तेल नहीं डालेंगे। और ये देखिए अच्छे से बाइंड हो रहा है, यानी कि ये अच्छे से मिक्स हो चुका है और इसमें तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो दूध को भी एक बार में ज़्यादा नहीं डालना है, बस दो से तीन चम्मच पहले डाल के मिक्स करें। तो यहाँ पे हम गुनगुना दूध लिए हैं, ठंडा या फिर ज़्यादा गर्म नहीं लेना है, थोड़ा सा गुनगुना दूध लेना है। और एक बार में ज़्यादा दूध नहीं डालना है, ज़रूरत लगेगा तभी डालें। फ़िलहाल दो से तीन चम्मच पहले डाल के अच्छे से मिक्स कर लें। और ये देखिए दो से तीन चम्मच दूध में ही ये बन चुका है, अब ज़्यादा दूध डालने की ज़रूरत नहीं है। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसको एक डो की तरह रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसको अच्छे से मिक्स करके डो की तरह रेडी कर लिए हैं। तो चलिए अब हम इसको क्या करेंगे, पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे, पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे, ताकि सूजी जो है वो अच्छे से फूल जाए। तो इसको ढक के छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे बीस मिनट हो चुका है, सूजी जो अच्छे से फूल भी चुकी है और ये देखिए ये जो डो है वो टाइट भी हो चुका है। तो जब आप डो बनाएं तब थोड़ा सा गीला ही रखना है, क्योंकि सूजी जो वो अच्छे से फूलती है, इसलिए थोड़ा सा गीला रखें। और उसके बाद बीस मिनट बाद आप देखेंगे कुछ इस तरीके का डो हो जाएगा, थोड़ा सा टाइट। तो अब हम इसको फिर से एक बार, एक से दो बार अच्छे से मसल देते हैं इस तरीके से, ये देखिए। और अब हम इसके दो पीसेस कर देंगे इस तरीके से, इसका दो बड़ा सा लोई बना लेंगे और इसको इस तरीके से हाथों से करते हुए एक चकला लेंगे और उस पर इसको रोल करेंगे। आप देख सकते हैं हाथों से इसको रोल करना है।
और इसका एक सिलेंडर शेप में इसको बनाना है। ये देखिए सिलेंडर शेप में इसको बना लेंगे एकदम गोल गोल और साइड से भी थोड़ा सा इसको शेप दे देंगे इस तरीके का और उसके बाद इसको हम कट करेंगे। तो ये देखिए इसको हम शेप दे दिए हैं। तो चलिए अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो अब हम इस तरीके से इसका शेप दे दिए हैं। तो चलिए अब हम इसको कट करेंगे। तो ना ही ज़्यादा बड़ा कट करना है, ना ही ज़्यादा छोटा करना है। नींबू जितना बड़ा होता है ना उससे थोड़ा सा बड़ा करना है इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से अगर आप इस बिस्किट को बनाएंगे तो बहुत ही आसान है बनाना, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और फटाफट से ढेर सारा आपका बिस्किट बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए सभी को कट कर दिए हैं। अब कुछ नहीं करना, बस इसमें से एक पीस लेंगे और हाथों से इसको इस तरीके से दबा देंगे। बस हल्के हाथों से दबा देना है। ये देखिए तो हाथों से इस तरीके से दबाने के बाद इसमें हम अपने मनपसंद डिज़ाइन बना सकते हैं। तो फिलहाल हम इसको चाकू की मदद से इसमें कट लगा रहे हैं दोनों तरफ से। आप चाहे तो एक तरफ से भी लगा सकते हैं। ये बहुत ही आसान है इसको बनाना, इसलिए हम इस तरीके से आपको दिखा रहे हैं। आप कोई भी डिज़ाइन इसमें बना सकते हैं, आप अपने मनपसंद के डिज़ाइन इसमें बना के इसको तैयार कर सकते हैं इस बिस्किट को। फिलहाल तो चाकू तो सभी के घर में रहता है, तो चाकू की मदद से आप इस तरीके का एकदम बढ़िया सा डिज़ाइन और आसान तरीके से बना सकते हैं। तो इसी तरीके से एक एक करके ये पीस लेंगे, उसको हाथों में डाल के प्रेस कर देंगे हाथों से और उसका चाकू की मदद से इसमें हम ये कट लगा देंगे ताकि इसमें बढ़िया सा डिज़ाइन बन जाए। तो इसी तरीके से सभी पीसेस में हम कट लगा देते हैं, सभी पीसेस का बिस्किट बना लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ढेर सारा बिस्किट हम बना के रेडी कर लिए हैं। तो इसको हम बेक नहीं करेंगे, इस बिस्किट को आज हम फ्राई करेंगे। तो चलिए इसको फ्राई कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे तेल को गर्म कर लिए हैं। तेल को जो वो अच्छे से गर्म नहीं करना, बस थोड़ा ही सा गर्म करना है। तेल जब थोड़ा सा गर्म हो तब इसमें एक एक करके इस बिस्किट के पीसेस को डाल देंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों ये जो तेल है वो अच्छे से गर्म नहीं है, बस हल्का ही हम इसको गर्म किए हैं। ज़्यादा अगर गर्म कर देंगे तो बिस्किट अच्छा नहीं बन पाएगा। तो एक एक करके हम इस पीसेस को डाल देंगे और लो फ्लेम पे इसको फ्राई करना, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी फ्राई ना करें, नहीं तो ऊपर से तो इसका कलर आ जाएगा पर अंदर से ये कच्चा रह पाएगा और खास्ता भी नहीं बनेगा। तो इसलिए इसको लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है। तो सभी बिस्किट के पीसेस को डाल दिए हैं, जितना तेल में आटा उतना डाल दिए हैं। अब हम इसको एक तरफ से अच्छे से फ्राई होने देते हैं गोल्डन ब्राउन कलर आने तक, तब हम आपको दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों एक तरफ से ये जो बिस्किट है वो फ्राई हो चुका है थोड़ा सा। तो चलिए अब हम एक एक करके बिस्किट को पलट देते हैं और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका। तो एक एक करके सभी बिस्किट को पलट देंगे और दोनों तरफ से इसको हम अलट पलट के गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इस बिस्किट को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हम सभी बिस्किट को पलट दिए हैं। तो चलिए अब हम सभी बिस्किट को फ्राई कर लेते हैं, तब हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों सभी बिस्किट को हम फ्राई कर लिए हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर काफ़ी अच्छा आया है, दोनों तरफ से एकदम अच्छे से फ्राई हुआ है। तो इसको हम चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे ही दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई किए हैं ताकि अंदर तक भी अच्छे से पके, कलर भी काफ़ी अच्छा आए और एकदम खास्ता भी बने। तो बिस्किट को तो फ्राई कर लिए हैं। तो चलिए अब हम इसको तेल में से निकाल लेते हैं एक प्लेट में और बाकी बचे हुए बिस्किट को भी हम इसी तरीके से तेल में डाल के लो फ्लेम पे ही अलट पलट के अच्छे से चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लेते हैं, तब हम आपको दिखाते हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, एकदम सुपर टेस्टी और एकदम खास्ता सूजी से बनने वाला ये बिस्किट बन के है तैयार। तो चलिए अब हम आपको एक बिस्किट को तोड़ के दिखाते हैं। आपको तोड़ने पे ही पता चल जाएगा कि ये कितना ज़्यादा खास्ता बना। और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा खास्ता बना, बहुत ही जल्दी टूट गया, यानी कि बहुत ज़्यादा खास्ता बना है। खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसको एक से डेढ़ महीने तक आसानी से स्टोर करके रख सकते हैं और आप इसको इंजॉय कर सकते हैं। तो आप लोग भी सूजी से बनने वाले खास्ता बिस्किट की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी, Share कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।